हलो दोस्तों नमस्कार वेलकम तू टेक्निकल उपेंदर प्लीस सब्सक्राइब और प्रेश दिबल इकन पॉर लेटेस्ट अपडेट अलो दोस्तों नमस्कार आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इंप्रेटिव सेंटेंस यानि आग्या सुचक वाक्यक के बारे में इसका डिफिनिशन यानि परिवास हिंदी में जानते हैं जिस वाक्यक के द्वारा हम किसी को आदेश देते हैं सलाह देते हैं या कोई अनुरोध करते हैं यानि रिक्वेस्ट करते हैं उसे आग्या सुचक वाक्यक कहते हैं जिस वाक्य के दोरा हम किसी को आदेश देते हैं यानि और सला यानि अडवाइस या कोई अन्रोथ करते हैं यानि रिक्वेस्ट उससे आग्या सुचक वग्य कहा जाता है कुछ एक्ञंपल यहाँ पर देते हैं जानते हैं टीक है जैसे मुझे जाने दो लेटीम को एनी के हमरे क्वेस्ट कर रहा है रोहित को खेलने दो लिट रोहित पले बच्चों को पार्क में जाने दो let children go to park उसे मत आने दो don't let him come let him not come पापा को मत जाने दो don't let dad go ठीक है तो यह example हो गया यानि कि मनलब किसी से request कर रहे है या समझे तो advice कि भी हो सकता है यानि कि यह सारा आ सकता है जो भी मैंने example दिया है एक और यह दूसरा जैसे example है गरीबों को कभी मत सताओ never bother the poor कभी जूट मत बोलो never tell a lie please बच्चों से मिलो please meet the children please मुझे बताओ kindly tell me please tell me हमेशा सच बोलो always speak the truth हमेशा बड़ों की इज़त करो always respect elders ठीक है राम के सा जाओ go with राम ठीक है पार्क में आओ come at the park ठीक है यह कुछ इग्जाम्पल मैंने इंप्रेटी सेंटेंस का दिया I hope आप लोगो वीडियो अच्छी लगी है तो please like, subscribe and comment करना न बूले thank you friends